नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है स्वाध्याय तथा उपासना से ही जीवन की वास्तविक उन्नति होती है। आज के इस लेख के लेखक हैं वैदिक विद्वान मनमोहन कुमार आर्य देहरादून से। इस तरह के अन्य वैदिक लेखों के लिए, प्रेरणादायक कहानियों के लिए, महापुरुषों के जीवन परिचय के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट अवश्य करें। आइए आगे बढ़ते हैं, विषय की ओर चलते हैं। मनुष्य एक चेतन प्राणी है। मनुष्य का आत्मा चेतन, अनादि और नित्य पदार्थ है। मनुष्य का शरीर जड़ प्राकृतिक तत्वों से बना हुआ है, नाश को प्राप्त होने वाला होता है। शरीर की उन्नति मनुष्य आसन, व्यायाम, सात्विक भोजन, संयम आदि गुणों के धारण करता है। आत्मा की उन्नति शरीर की उन्नति से अधिक महत्वपूर्ण होती है। मनुष्य का आत्मा विद्या और तप से शुद्ध, पवित्र और उन्नत होता है। यदि आत्मा शुद्ध पवित्र नहीं है तो उसकी उन्नति संभव नहीं होती। आत्मा को उन्नति के लिए उसे आत्म परमानंद, परमात्मा के ज्ञान से शुद्ध और पवित्र करना होता है। आध्यात्मिक ज्ञान को प्राप्त होकर ही मनुष्य जो है आत्मा उन्नति को प्राप्त होती है। मनुष्य जीवन में सभी मनुष्यों को सद्ज्ञान की आवश्यकता होती है। आत्मा ही ज्ञान के अनादि और अक्षय स्रोत है। परमात्मा का ज्ञान वेदों में प्राप्त होता है। मनुष्य को जितने व जिस ज्ञान की आवश्यकता है वह वेदों से प्राप्त हो जाता है। इसके अतिरिक्त समय की सामयिक आवश्यकताओं के अनुरूप मनुष्य ज्ञान और विज्ञान का विस्तार भी कर सकते हैं। वेदों की उत्पत्ति सृष्टि के आरंभ में परमात्मा से हुई है। वेद सब विद्याओं की पुस्तक हैं। वेदों में आध्यात्मिक और भौतिक सभी प्रकार का ज्ञान उपलब्ध होता है। वेदों का ज्ञान परमात्मा से प्राप्त होने के कारण पूर्णता सत्य और निर्भ्रांत है। इसी कारण वेदों को स्वतः प्रमाण, अन्य ग्रंथों के ज्ञान को वेदानुकूल होने पर ही परता प्रमाण माना जाता है। जो बात वेदों के विपरीत और विरुद्ध होती है वह मानने योग्य नहीं होती। अतः आत्मा की उन्नति के लिए हमें वेद और वेदानुकूल सिद्धांतों को मानना और आवश्यक होता है। वेदों पर ऋषि दयानंद व आर्य विद्वानों की संस्कृत व हिंदी भाषा में प्रमाणिक टीकाएं उपलब्ध हैं। इनके अध्ययन से हम वेदों के मर्म को समझ सकते हैं तथा इससे संसार को यथार्थ रूप में जान सकते हैं। ईश्वर तथा आत्मा सहित ईश्वर प्राप्ति के साधन रूप में सहायक सृष्टि का यथार्थ ज्ञान भी वेदों के अध्ययन से ही होता है। वैदिक साहित्य में वेदों का नित्य स्वाध्याय करने की प्रेरणा है। जो मनुष्य ऐसा करते हैं वह भ्रांति रहित ज्ञान व विज्ञान को प्राप्त होते हैं। हमारा यह संसार एक अपौरुषेय सत्ता परमात्मा से बना है। परमात्मा ने यह संसार मनुष्य आत्माओं के कर्मों का भोग करने, उन्हें अपवर्ग अर्थात दुखों से मुक्त कराने के लिए सत्कर्म को करने के लिए बनाया है। हमें संसार में शुभ कर्मों को करने से सुख प्राप्त होता है। इस सुख का दाता मुख्य कारण परमात्मा ही होता है। अतः अपने जन्म जन्मांतरों में परमात्मा के किए उपकारों को स्मरण कर हमें उसका ध्यान करना होता है। परमात्मा सच्चिदानंद स्वरूप होने से आनंद से परिपूर्ण है। मनुष्य का आत्मा सच्चिदानंद स्वरूप परमात्मा का ध्यान उपासना कर ही सुखों को प्राप्त होता है। उपासना करने से मुख्य दो ही प्रयोजन विदित होते हैं। ईश्वर के उपकारों को स्मरण कर उसका ध्यान व धन्यवाद करना, उपासना द्वारा उसके आनंदमय स्वरूप में मग्न होकर आनंद व सुखों से युक्त होना। ईश्वर के प्रति यह दोनों कार्य करने पर प्रत्येक जीवात्मा व मनुष्य के लिए आवश्यक होता है। यदि ऐसा ना करेंगे तो हमारी आत्मा कृतघ्न होगी।
हमें सुखों की प्राप्ति भी नहीं होगी। इसी कारण से सृष्टि के आरंभ से ही सभी विद्वान और ऋषि मुनि इस रहस्य को जानकर ईश्वर प्रदत्त वेद ज्ञान का स्वाध्याय करके व वेद ज्ञान के प्रचार को करते हुए उपासना द्वारा सुखों को प्राप्त करते आए हैं। ऐसा करते हुए वह योगाभ्यास, ध्यान, समाधि आदि द्वारा ईश्वर के साक्षात्कार को प्राप्त होकर मोक्ष के अधिकारी बनते हैं। यही सब मनुष्यों के लिए करनी है। वर्तमान में मत मतांतरों की अविद्यायुक्त शिक्षा के कारण मनुष्य इस ज्ञान से दूर हो गए हैं। इसी कारण से समाज आपस में बटा हुआ है तथा आत्मज्ञान और उपासना से होने वाले आनंद और सुखों से वंचित है। स्वाध्याय से मनुष्य का आत्मज्ञान और विज्ञान को प्राप्त होता है। ज्ञानी मनुष्य अपने उद्देश्य की प्राप्ति ज्ञान के अनुरूप कर्मों को करके कर सकते हैं। सभी प्रशंसनीय उत्तम कार्य ज्ञान और पुरुषार्थ से ही संपन्न और संभव होते हैं। अतः स्वाध्याय से प्राप्त ज्ञान से ईश्वर मनुष्य जो है ईश्वर की उपासना और संगति ही नहीं करता, अपितु अन्य सांसारिक कार्यों को करने में भी सफलता प्राप्त करता है और इसमें इच्छित सुखों व धन ऐश्वर्यों को प्राप्त भी होता है। सभी मनुष्यों को वेदादि उत्तम ग्रंथों का स्वाध्याय कर अपने जीवन को सफल करना चाहिए। स्वाध्याय में प्रमुख ग्रंथ हैं वेद, दर्शन, उपनिषद, मनु विशुद्ध मनुस्मृति, सत्यार्थ प्रकाश, ऋग्वेद भाष्य भूमिका, संस्कार विधि, आर्याभिविनय, आर्य विद्वानों के वेद विषयक अनेक ग्रंथ। इन ग्रंथों का अध्ययन कर मनुष्य जो है उसकी आत्मा पूर्ण उन्नति संभव होती है। इनके अध्ययन से विद्या प्राप्त होती है। हमको, हमें इन जो है इन जिसको हम अपने कर्मों और व्यवहार में लाकर सफल मनुष्य बनते हैं। वेदों व इतर ऋषिकृत ग्रंथों का अध्ययन कर मनुष्य को ईश्वर का जो सत्य स्वरूप प्राप्त होता है वह ऋषि दयानंद के शब्दों में इस प्रकार है। ईश्वर सच्चिदानंद स्वरूप, निराकार, सर्वशक्तिमान, न्यायकारी, दयालु, अजन्मा, अनंत, निर्विकार, अनादि, अनुपम, सर्वधार, सर्वेश्वर, सर्वव्यापक, सर्वंतर्यामी, अजर, अमर, अभय, नित्य, पवित्र सृष्टिकर्ता है। उसी परमात्मा की उपासना करनी योग्य है। आत्मा भी एक चेतन है, अल्प असामर्थ्य से युक्त है, एक देशी अणु परिमाण ससीम जन्म मरण धर्मा कर्मों को करने और उनका फल भोगने वाला वेद ज्ञान को प्राप्त होकर उपासना, ध्यान, समाधि आदि कर्मानुष्ठानों से ईश्वर का साक्षात्कार कर जो मोक्ष को प्राप्त होने वाला है। जो मनुष्य वेद से भिन्न अन्य विद्यायुक्त मार्गों का अनुसरण करते हैं वह ईश्वर और सत्कर्मों से दूर बंधनों को प्राप्त होकर सुखों और दुखों को भोगते हैं। वह ईश्वर के आनंद तथा मोक्ष सुख से वंचित रहते हैं। उनका वर्तमान जन्म सहित परजन्म भी दुखों व हानियों को प्राप्त होता है। अतः मनुष्य को जीवन में सत्य और विद्या को प्राप्त होकर सत्य का ही आचरण करना चाहिए, जिससे वह दुखों से मुक्त हो तथा सुखों से युक्त रहे। साथ ही उसका परजन्म भी उन्नति और कल्याण के सुखों को प्राप्त हो। वेद और वैदिक शास्त्रों का अध्ययन करने से मनुष्य की आध्यात्मिक और भौतिक दोनों प्रकार की उन्नति होती है। स्वाध्याय ईश्वर की उपासना करने से मनुष्य सात्विक गुणों से युक्त होता है। यह गुण भौतिक उन्नति में भी सहायक होते हैं। सात्विक गुणों से जीवन में ज्ञान विज्ञान सहित सभी विषयों को समझने, स्मरण करने की योग्यता वृद्धि होती है। सात्विक विचारों वाले व्यक्ति की शारीरिक श्रम करने की सामर्थ्य अधिक होती है। अतः भौतिक विषयों का ज्ञान प्राप्त करने में भी स्वाध्याय और उपासना सहायक होती है। ऐसा करते हुए मनुष्य उन्नति के शिखर को प्राप्त हो सकते हैं। हम सभी वैदिक ऋषि मुनियों, मर्यादा पुरुषोत्तम राम, योगेश्वर श्री कृष्ण, ऋषि दयानंद, आचार्य चाणक्य आदि के जीवन की सफलता में स्वाध्याय, उपासना और पुरुषार्थ को ही युक्त पाते हैं। इन्हीं गुणों और प्रयत्नों से यह सब इतिहास में अमर और विख्यात हुए हैं। अतः सफलता, उन्नति की इच्छा रखने वाले सभी मनुष्यों को इन गुणों को धारण करना चाहिए। इनकी प्राप्ति व साधन साधना में प्रमाद नहीं करना चाहिए। लौकिक और पारलौकिक उन्नति में इन गुणों का महत्व निर्विवाद है। यदि ऐसा हम करेंगे तो हम जीवन में चार पुरुषार्थ उन्नतियों, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष को प्राप्त हो सकते हैं। ओम। इस तरह के अन्य वैदिक लेखों के लिए, प्रेरणादायक कहानियों के लिए, महापुरुषों के जीवन परिचय के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट करें। धन्यवाद।